So hi everyone, this is Rohit Nagar, welcome back to my new video. अब यार वीडियो मैंने केमिस्ट्री के लिए ऑलरेडी बना दिया, how to score 50 plus marks in last 20 days JEE Mains first attempt. अब यार Physics और Maths के लिए रिमेनिंग थी, तो यार आपके पास लगभग अराउंड 15 डेज रिमेनिंग है, तो आपके पास टाइम भी कम था, तो मैंने सोचा Physics और Maths के लिए कंबाइंड वीडियो बना दी जाए, जिसके अंदर हम वेटेज वगैरह डिस्कस करेंगे कि Physics और केमिस्ट्री में मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कौन से हैं, प्लस यार हर शिफ्ट के अंदर ऑन एन एवरेज हर चैप्टर से कितने क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो मैंने प्रीवियस ईयर 2 से 3 साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज करके या पेपर्स को एनालाइज करके ये वेटेज नोट डाउन की है। एंड सेकेंड is कि आप Maths और Physics के अंदर भी 40 प्लस मार्क्स स्कोर कर सकते हो लास्ट 15 डेज के अंदर। बस इस वीडियो को आप शुरू से लेके एंड तक अच्छे से देखना, मैं इसमें काफ़ी सारे पॉइंट्स डिस्कस करने वाला हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आप सभी के लिए। आपकी प्रिपरेशन बोर्ड लेवल तक थी या आपने जस्ट स्टार्ट किया है तब भी आप 40 प्लस स्कोर कर सकते हो। बस इस वीडियो को अच्छे से देखना, कोई भी पॉइंट मिस मत करना। और इसमें बहुत सारी चीज़ें शेयर करने वाले हैं, जैसे कि शॉर्ट एनालिसिस देखेंगे कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कितने इजी क्वेश्चंस आते हैं, मॉडरेट टफ कितने क्वेश्चंस आ आते हैं, प्लस कैसे रिवीजन करना है, ये सारी चीज़ें, क्वेश्चन प्रैक्टिस कहाँ से करनी है, क्या 15 डेज में हो पाएगा, तो ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। So let's start the video. अब सबसे पहले यार Maths एंड Physics की बात करते हैं। तो यार देखो, अगर आप 40 प्लस मार्क्स या 50 मार्क्स लेकर आ जाते हो टोटल इन तीनों सब्जेक्ट्स के अंदर, तो आपका ऑन एन एवरेज 140 टू 150 मार्क्स बनते हैं, जिसमें आपकी 95 परसेंटाइल आ सकती है JEE Mains फर्स्ट अटेम्प्ट के अंदर, अगर आप 140 से 150 के बीच में स्कोर करते हो। तो अगर आपको जस्ट सिलेक्शन चाहिए तो तब भी आपके लिए वीडियो हेल्पफुल होने वाली है। अब यार इस वीडियो में मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि आप 99 परसेंटाइल ले आओगे, है ना, या आपकी बिल्कुल भी प्रिपरेशन नहीं है फिर भी आप 40 मार्क्स ले आओ, 50 मार्क्स ले आओगे। थोड़ी बहुत आपकी बोर्ड लेवल प्रिपरेशन होनी चाहिए, कुछ चैप्टर्स आपके कवर होने चाहिए, थोड़ा बहुत आइडिया होगा तो आप इजीली कर लोगे। अब इसमें शॉर्ट एनालिसिस करते हैं। सबसे पहले यार आता है attempt 10 to 12 question out of 30 question. अब यार देखो 30 क्वेश्चंस होने वाले हैं, जिसमें आपके 12 एमसीक्यू, 20 एमसीक्यूज होने वाले हैं, 10 न्यूमेरिकल क्वेश्चंस होने वाले हैं, जिसमें कि एनी 5 आपको अटेम्प्ट करने होते हैं। तो आपको ये पैटर्न वगैरह तो ऑलरेडी पता होगा। तो इसमें से आपको सिर्फ 10 से 12 क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करने हैं, no need of attempting 15, 20 और 25 क्वेश्चंस, सिर्फ आपको 10 से 12 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे। अब यार ये 10 से 12 क्वेश्चंस की बात करें, Physics का अलग है, Maths का अलग है। इसमें यार 10 टू 12 क्वेश्चंस केमिस्ट्री सॉरी Physics के अंदर इजी क्वेश्चंस आते हैं जो डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड होते हैं, या आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करोगे, लास्ट 2 टू थ्री, थ्री ईयर्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपको उसी से आइडिया लग जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इजी होंगे या प्रीवियस ईयर से लिंक्ड क्वेश्चंस होंगे। 12 क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसमें आपको थोड़ा कॉन्सेप्ट लगाना पड़ता है, दिमाग का यूज करना पड़ता है, तो मीडियम उन्हें बोलेंगे मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस आते हैं। सिक्स ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो वाकई में यार ऑनेस्टली टफ आएँगे। कुछ क्वेश्चंस यार एनटीए वालों को थोड़े टफ बनाने होते हैं, क्योंकि जो बच्चे 99 प्लस परसेंटाइल टारगेट कर रहे हैं, ताकि यार रैंक में कंपटीशन वही बढ़ जाता है, तो इसलिए छः क्वेश्चन वो टफ डालते हैं। लेकिन हमें उससे टेंशन नहीं लेनी है, हमारा टारगेट तो होना चाहिए ये ten to twelve questions. Similarly maths के अंदर भी आपको दिख रहा होगा आठ से दस क्वेश्चन ईजी आते हैं, then बारह क्वेश्चन मीडियम और आठ क्वेश्चन टफ आएँगे ही आएँगे। और यार ये इवन एडवांस लेवल तक टफ हो जाते हैं मैथ्स के अंदर। तो आपको इन आठ से दस क्वेश्चन पे टारगेट करना है, कुछ मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन पे। अब यार इजी लेवल, इजी क्वेश्चंस का मतलब होता है जो फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस हो, आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किए हैं तो डायरेक्टली उसी टाइप का क्वेश्चन उठकर आ गया, ये सारे इजी कैटेगरी में जाते हैं। Third point is only revision, मतलब यार इस टाइम पे आप अपना कवर करो सिलेबस प्लस रिवीजन करो। रिवीजन किसके थ्रू करना है? वन शॉट वीडियोस के थ्रू। Physics के लिए आप यार फिजिक्स गैलेक्सी की चेकलिस्ट फॉलो कर सकते हो, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा किसी और दूसरी चीज़ पे मत जाओ, सिर्फ फिजिक्स गैलेक्सी की रिवीजन चेकलिस्ट फॉलो करो वन शॉट वीडियोस के लिए। Maths के लिए भी आप बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स हैं तो वहाँ से सर्च कर सकते हो। और सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, लास्ट के दो से तीन साल के, मतलब 2019, 20 एंड 21 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने हैं प्रैक्टिस के लिए। So guys now move to the most important chapters जो आपको करने ही हैं, करके जाने ही हैं। आपने ऑलरेडी कर लिए तो उनका रिविजन इसी ऑर्डर में करना है। सबसे पहले यार हम Physics को लेते हैं। अब Physics के अंदर यार मैंने अराउंड दस चैप्टर्स लिखे हैं जिनकी वेटेज भी साथ में लिखी है। First is unit and dimension से एक क्वेश्चन आता ही आता है, बहुत ही इजी है यार, अगर आप वन शॉट देखोगे तो एक दो घंटे के अंदर ही हो जाएगा। प्लस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लो, हर दिन का टारगेट बना लो कि कम से कम एक Physics, एक केमिस्ट्री और एक Maths का चैप्टर कवर करना ही है थ्योरी प्लस पीवाईक्यू से। देखो मेहनत तो करनी पड़ेगी यार, मेहनत लगेगी ऑफ कोर्स। अब यार देखो सेकंड चैप्टर is waves. अब यार मैंने स्टार्टिंग में कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स रखे हैं, जैसे वेव्स हो गया, इसमें अगर आपने वेव्स चैप्टर पूरा नहीं पढ़ा तो सिर्फ डॉपलर्स इफेक्ट भी पढ़ा है तो 90% केस के अंदर डॉपलर्स इफेक्ट से ही क्वेश्चन आता है, तो वन क्वेश्चन इधर से आ जाता है। थर्ड is EM wave से भी एक क्वेश्चन आता है, काफ़ी इजी है। मॉडर्न Physics से दो क्वेश्चन आते हैं, इसकी वेटेज काफ़ी ज़्यादा हाई है, तो ये मॉडर्न Physics बिल्कुल भी मत छोड़ के जाना, वन शॉट वीडियो से कवर कर लेना। Now fifth is electrostatics plus capacitance से भी दो से तीन क्वेश्चन आते हैं। ये चैप्टर यार मैंने इसलिए ले लिया क्योंकि आपको ये ट्वेल्थ में जब स्टार्टिंग में सभी बच्चे मैक्सिमम पढ़ाई कर लेते हैं तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, कैपेसिटेंस, करंट इलेक्ट्रिसिटी, ये दो तीन चैप्टर सभी अच्छे से कर लेते हैं, तो इसलिए मैंने ये इंक्लूड कर दिए और इनकी काफ़ी ज़्यादा हाई वेटेज है, तो चार क्वेश्चन आप देख सकते हो, चार से पाँच क्वेश्चन है सिर्फ इन दो चैप्टर से। सेवेंथ is ray optics. अब रे ऑप्टिक्स कर लो, प्लस यार वेव ऑप्टिक्स से वाई डी एस सी भी करके जा सकते हो आप, और उसमें यार एक पोलराइजेशन का भी क्वेश्चन आता है। और आपको ना इसके साथ साथ आपको सर्च करनी है चीज़ें कि कौन से चैप्टर से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एनालाइज करके कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस आते हैं, वो टॉपिक जरूर करके जाना। जैसे वेव ऑप्टिक्स में पोलराइजेशन पे क्वेश्चन आता ही आता है, वाई डी एस सी से क्वेश्चन आ जाता है।
Eight is laws of motion plus friction. पिछले दो साल में यार देखा गया है कि लॉज ऑफ मोशन मतलब मैकेनिक्स से काफ़ी ज़्यादा हाई वेटेज हो गया, तो लॉज ऑफ मोशन या फ्रिक्शन पार्ट से भी एक क्वेश्चन आ जाता है। सेंटर ऑफ मास कोलिजन से भी एक क्वेश्चन आ जाता है, वर्क पावर एनर्जी से भी एक क्वेश्चन आ जाता है और मैक्सिमम टाइम एनर्जी कंजर्वेशन के अंदर से आता है। अब यार ये सारे आप चैप्टर्स को अगर जितने भी क्वेश्चंस आ रहे हैं एड ऑन करोगे अराउंड थर्टी क्वेश्चंस बनते हैं, थर्टीन क्वेश्चंस बनते हैं टोटल, और इसमें से आप अराउंड बारह क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर लेते हो तो आपके मोर देन फोर्टी मार्क्स आ जाएंगे। कुछ एक दो क्वेश्चन गलत भी हो गए तब भी आपके फोर्टी प्लस मार्क्स आ जाएंगे। आप इवन फिफ्टी प्लस स्कोर कर सकते हो अगर आप तेरह क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दो। तो यार इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो और नोट डाउन कर सकते हो इन सारे चैप्टर्स को, बिल्कुल भी छोड़ के नहीं जाने। इसमें से एक भी चैप्टर ऐसा नहीं है जिससे क्वेश्चन नहीं आएगा, आएगा ही आएगा। और आपको ये पढ़ने कहाँ से हैं, वन शॉट वीडियोस फॉलो करो और क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करो चैप्टर वाइज। तो यार अभी तक हमने Physics का ऑलरेडी देख लिया कि किस टाइप के क्वेश्चंस आने वाले चैप्टर्स वगैरह। अब हम चलते हैं Maths पे। अब Maths पे यार आपको स्टार्ट करने से पहले बता देता हूँ, Maths के अंदर फिफ्टी मतलब सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी या नाइन्टी मार्क्स लेकर आना काफ़ी टफ होता है, लेकिन यार ऑनेस्टली स्पीकिंग फोर्टी मार्क्स लाना इतना टफ नहीं होता है, क्योंकि आप मोस्ट इंपॉर्टेंट और इजी चैप्टर्स को भी टारगेट करके फोर्टी प्लस मार्क्स Maths के अंदर इजीली ला सकते हो। तो आपको सबसे पहले मैथमेटिकल रीजनिंग चैप्टर करना होगा, जो कि आप यूट्यूब पे वन शॉट वीडियो सर्च करोगे, वेदांतो मैथ या नेहा मैम इंक्लाइंड मैथमेटिक्स ऐसे करके कुछ नाम है चैनल का, उस पर आप सर्च करोगे तो एक दो घंटे के अंदर आपको थ्योरी भी कराई हुई है प्लस क्वेश्चंस भी, तो वो तो आपका एक घंटे के अंदर ही कंप्लीट हो जाएगा ये लेक्चर। तो स्टैटिस्टिक्स भी नहीं छोड़ के जाना है, बहुत छोटा सा चैप्टर है तो कर लेना यार, इवन एनसीईआरटी से कर लोगे तब भी हो जाएगा, या मैं तो कहूँगा आप वन शॉट वीडियोस फॉलो कर लो। Third is matrix and determinant, एक से दो क्वेश्चन आते हैं, ये भी इजी चैप्टर है, आप अच्छे से करके जाना, बिल्कुल मत छोड़ना यार इसे। ए ओ आई होता है। अब यार इसके अंदर से क्वेश्चन तो आने ही आने इन चैप्टर्स के अंदर से, बट इंपॉर्टेंट ये है कि आपसे क्वेश्चन भी बन जाएंगे, इजी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एरिया अंडर दी कर्व भी आप अच्छे से करके जाना। अब काफ़ी बच्चे बोलेंगे भैया इंटीग्रेशन नहीं किया है, तो यार इसमें बेसिक इंटीग्रेशन लगता है, कुछ चार पांच फॉर्मूले लगते हैं, वो अलग से आप इंटीग्रेशन के फॉर्मूले याद कर लेना जो एरिया अंडर दी कर्व के अंदर लगते हैं। फिफ्थ इज डिफरेंशियल इक्वेशन भी काफ़ी है। अब इसमें मैक्सिमम टाइम मतलब ninety percent time linear equation से ही क्वेश्चन आता है, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन, तो आप अच्छे से करके जाना, एक क्वेश्चन डेफिनेटली आपका बनना ही चाहिए इसमें। Sixth is vector and three D. अब यार ये इंपॉर्टेंट है, मैं तो ये कहूँगा इवन आप कुछ मत फॉलो करो वेक्टर थ्री डी के लिए, सिर्फ एनसीईआरटी कर लो। आप कुछ लोग क्या होते हैं ना कि हंसेंगे इस बात पे कि यार एनसीईआरटी फॉलो करेंगे हम वेक्टर थ्री डी या Maths के लिए, यार जैसे वेक्टर थ्री डी क्वेश्चन हो गया, प्रोबेबिलिटी हो गया, इनके लिए आप एनसीईआरटी से भी कर जाओगे तब भी आपके 95 प्लस चांस है कि आप क्वेश्चन ठीक कर दोगे। क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गया, इतना ज़्यादा टफ नहीं है इसमें, मतलब कर लो, वन शॉट वीडियो देखो, हो जाएगा। प्रोबेबिलिटी से भी एक क्वेश्चन आता है। कोनिक सेक्शन, अब इसमें ऑप्शन है, कोनिक सेक्शन फॉलो कर लो या सर्कल्स, कोई एक करके जाओ। दो क्वेश्चन आते हैं स्ट्रेट लाइन से, एक क्वेश्चन आता ही आता है, मतलब टेंजेंट रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, जैसे सर्कल हो गया उसके टेंजेंट की क्वेश्चंस काफ़ी सारे आते हैं, टेंजेंट और सर्कल को मिक्स करके। अब ये टोटल क्वेश्चंस हो जाते हैं ट्वेल्व प्लस क्वेश्चंस हो जाते हैं। इसमें से अराउंड आप बारह क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेते हो, एक दो आपसे गलत हो भी जाते हैं, तब भी आप फोर्टी प्लस स्कोर कर लोगे मैथ्स के अंदर। ये सारे इजी चैप्टर्स हैं और बहुत ही जल्दी हो जाएंगे, तो आपको यही करना है। ऑनेस्टली स्पीकिंग आप ये अच्छे से फॉलो कर लो, डेफिनेटली यार आप काफ़ी अच्छा स्कोर कर लो, अपनी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा स्कोर कर लोगे यार आप। अब इसके बाद आते हैं, हमने यार वेटेज वगैरह देख लिया है। अब आपको जो स्टडीज़ करनी है वो क्वेश्चन ओरिएंटेड स्टडीज़ करनी है, मतलब आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। Follow one shot videos revision. यार ये तो कितनी बार बोलूं कि वन शॉट वीडियोस को फॉलो करो, फास्ट फास्ट अपने टॉपिक्स को कवर करो, रिवाइज करो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करो। इस टाइम पे तो मतलब जो टॉपर भी होगा वो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर रहा होगा, तो आप भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करो और रिवीजन भी करते रहना। ऐसा नहीं है कि आप चैप्टर कवर करते रहो, पीछे का भूल जाओ, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो भी नोट्स बना रहे हो, शॉर्ट नोट्स बना रहे हो, उन्हें रेगुलर रिवाइज करते रहना। और अपना यार कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस काफ़ी हाई रखना और यार उस कॉन्फिडेंस के साथ जाना या साथ प्रैक्टिस करना कि I will crack JEE Mains 2021, इस साल मैं JEE Mains क्रैक करके रहूँगा, ये कॉन्फिडेंस रहना चाहिए। डेली जो भी आपने टारगेट बनाया उससे कवर करते रहो, उससे आपका कॉन्फिडेंस काफ़ी ज़्यादा बूस्ट होगा। इस टाइम पे कॉन्फिडेंस की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। जो बच्चा आज डेढ़ सौ, दो सौ नंबर मॉक टेस्ट के अंदर लेकर आ रहा है आज, और अगर उसका कॉन्फिडेंस लो रहता है तो वो इवन अपना 150, 120 तक भी स्कोर नहीं कर पाएगा। लेकिन जिस बंदे के अंदर यार वो है ना कि मैं मेहनत करूंगा और कॉन्फिडेंस है, वो आज 120 भी मार्क्स लेकर आ रहा होगा ना, तो उसके मार्क्स इंप्रूव हो जाएंगे। 30 नंबर तो सिर्फ कॉन्फिडेंस से बढ़ जाएंगे उसके। और यार प्लान योर नेक्स्ट 15 डेज, आपके पास 15 डेज हैं, मैं अराउंड 20 जून को मानता हूँ कि पेपर स्टार्ट है, तो 15 डेज अपना डेली प्लान बना लो किस दिन कौन से चैप्टर्स करने हैं और यार लग जाओ बस। अब, अब टाइम वेस्ट करने का मतलब नहीं है, अब तो सिर्फ लग जाओ, दिन के 12 घंटे प्लस पढ़ाई करनी है आप सभी को। So guys that's all for today, thanks for watching this video. और यार वन मोर थिंग, अगर आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी हो, एक भी पॉइंट आपको हेल्पफुल लगा हो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना। यार ये तो मतलब आप मुझे सपोर्ट कर सकते हो, जिससे कि मैं आपके लिए और अच्छी वीडियोज़ लाता रहूँ। प्लस यार comment down I will crack JEE Mains 2022 और अपना टारगेटेड स्कोर, जो भी आपका टारगेट स्कोर है वो भी कमेंट सेक्शन में नीचे लिखो, उससे आपको कॉन्फिडेंस आएगा। जब यार हम किसी चीज़ को लिख देते तो हमारे अंदर भी मोटिवेशन आ जाता है कि यार ये चीज़ तो मुझे अचीव करनी ही है। तो आपको लिखना है I will crack JEE Mains 2022 और अपना टारगेट स्कोर। सो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना। Thanks for watching this video, bye.